लद्दाग के कारगिल के कबारी नाला इलाके में एक बिल्डिंग ढह गई घटना में 12 लोग घाल हो गई हाथसा सुबा करीब 3 बच कर 45 मिनट पर हुआ है जब बिल्डिंग के निचले हिस्से में कंस्ट्रक्शन का काम चलबा तो अब सभी घालों को इलाज के लिए जिलास पताल ले जाए गया सूचना मिलने के बार लद्दाग पुलिस भारतिय सेना बासी जए इमाम अल्विजा टीम और MC टीम मौके पर पहुची मलबे में और लोगों के दबे होने की भी आशुका है रेस्क्यू और सर्च ऑपरेशन जारी है हाथसे के वक्त बिल्डिंग में कितने लोग थे अभी इसकी जानकारी सामने नहीं आई है जिस जगा हाथसा हुआ वहां उचाई पर मारते बनी है नीचे सरक किरावे कंस्ट्रक्शन का काम चलबा था तस्विबों में एक JCB मशीन भी मलबे में दबी दिखी